तो हम वृषभ लगन वालों के लिए चंद्रमा की महादशा के बारे में बात कर रहे थे। इस वीडियो में देखेंगे अगर आपका वृषभ लगन हो और आपके दसम भाव में चंद्रमा स्थित हो आपके कुंभ राशि में, तब आपको अगर चंद्रमा की महादशा आ जाती है तो रिजल्ट किस प्रकार के रहेंगे। यहाँ देखिए चंद्रमा आपके कुंभ राशि में जब भी स्थित होंगे तो यहाँ आपको देखना पड़ेगा चंद्रमा यहाँ कैसे स्थिति में है, किसी ग्रह के साथ हैं या किसी भी ग्रह की अगर चंद्रमा पे दृष्टि पड़ रही है, ये सब आपको चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि चंद्रमा पर किसी भी अन्य ग्रह का प्रभाव काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली पड़ेगा। ऐसे में ये हो सकता है कि चंद्रमा की महादशा के दौरान जो प्रभाव चंद्रमा पर पड़ रहा है किसी भी दूसरे ग्रह का, उससे संबंधित भी आपको परिणाम देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे चंद्रमा आपको ज़्यादा से ज़्यादा ये फोकस करवाएगा कि आप अपने कैरियर को ध्यान में रख सकें, कैरियर पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर सकें और अपनी क्रिएटिविटी, अपने इमेजिनेशन और अपने स्किल्स का इस्तेमाल अपने कैरियर में ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें। चंद्रमा यहाँ होने की वजह से आपको कैरियर की चिंता बहुत ज़्यादा देगा और आपको अपने घर परिवार की भी उतनी ही अधिक चिंता देगा, क्योंकि चंद्रमा की दृष्टि आपके फोर्थ हाउस पर रहेगी। इसलिए अब आपकी फैमिली का सपोर्ट या आपकी फैमिली का रोल और माता-पिता का रोल आपके जीवन में बहुत ज़्यादा अहम हो जाता है इस दशा के दौरान। पर मुख्य रूप से ऐसा चंद्रमा आपको आपके कैरियर की वजह से काफ़ी ज़्यादा ट्रेवल भी दे सकता है, काफ़ी ज़्यादा एफर्ट लगाने के लिए भी प्रेरित कर सकता है। यहाँ चंद्रमा स्थित है तो शनि की प्लेसमेंट को आपको देखना, शनि अगर काफ़ी अच्छी स्थिति में चार्ट में है तो चंद्रमा कुछ हद तक आपको कैरियर में बहुत अच्छे परिणाम यहाँ दे सकेंगे। चंद्रमा को अगर बृहस्पति का सपोर्ट हो, अगर सूर्य का सपोर्ट हो, बुध का, शुक्र का, यानी किसी भी अन्य ग्रह का सपोर्ट हो, तो चंद्रमा यहाँ काफ़ी बेहतरीन तरीके से काम कर सकेंगे। अगर Rahu और Ketu का सपोर्ट है चंद्रमा को, तो ऐसे में आपका विदेश यात्रा होना या विदेश में सेटलमेंट होना भी काफ़ी ज़्यादा संभावित हो जाएगा। लेकिन ये चंद्रमा की महादशा 10 वर्ष की जो महादशा होगी वो आपके करियर में काफ़ी सारे बदलाव लेकर आएगी, क्योंकि चंद्रमा एक बहुत ही फास्ट मूविंग प्लैनेट है। फास्ट मूविंग प्लैनेट होने की वजह से जो स्टेबिलिटी है उसकी कमी आ सकती है, लेकिन आपके काम में हमेशा कुछ ना कुछ इनोवेटिव चीज़ें होती रहेंगी, जिससे आप कभी भी बोर नहीं होंगे। और अपनी पूरी की पूरी जो स्किल है, आपकी इमेजिनेशन स्किल है या अपनी कोई सर्जन क्षमता या अपना किसी भी प्रकार का अन्य आपका कोई भी स्किल है, वो अपने काम में आप बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सकेंगे। तो इस स्थिति की वजह से ज़्यादा से ज़्यादा आपको कैरियर पे फोकस्ड रहना चाहिए। अगर आपके फोर्थ हाउस में कोई भी ग्रह स्थित होगा तो वो भी चंद्रमा को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित कर सकेगा, क्योंकि उसकी दृष्टि चंद्रमा पर पड़ेगी और चंद्रमा की दृष्टि उस ग्रह पर पड़ेगी। इस वजह से काफ़ी बार आपको बहुत ज़्यादा जो डोमेस्टिक लाइफ है उसकी चिंता रहेगी और काफ़ी ज़्यादा परेशान रहेंगे घर परिवार के कार्यों को लेकर भी। लेकिन यहाँ पर आपको मेंटल स्टेबिलिटी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ेगी और कंसंट्रेशन की भी काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता पड़ेगी। अगर चंद्रमा की इस स्थिति की वजह से मुख्य रूप से आप कैरियर पे ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देते हैं तो बाकी जो आपकी लाइफ है वो पूरी तरीके से सेटल होगी। यहाँ पर अब किसी भी अन्य ग्रह का प्रभाव है तो चंद्रमा का जो प्रभाव है वो उसी हिसाब से हमें दिखता है।
अगर बृहस्पति या बुध का सपोर्ट चंद्रमा को है तो ऐसे में कैरियर से संबंधित आपको सही डिसीजन लेने में भी मदद मिल सकेगी और अपना काम भी सही तरीके से करने में आपको मदद मिल सकेगी। इसके साथ साथ सूर्य का सपोर्ट भी अगर चंद्रमा को हो तो भी बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन देखिए, चंद्रमा एक बहुत ही केयरिंग प्लैनेट है। केयरिंग प्लैनेट होने की वजह से इस बात की संभावना भी बहुत ही ज़्यादा है कि आप अपने फैमिली के साथ भी काफ़ी ज़्यादा अटैच्ड रहेंगे, तो हो सकता है कभी कभी आप अपने काम के साथ भी कॉम्प्रोमाइज़ कर लें। चंद्रमा के इस स्थिति की वजह से अक्सर आपके करियर में कुछ ना कुछ बदलाव ऐसे होते रहेंगे जो आपको मानसिक रूप से चिंता देंगे या तनाव या एंग्जाइटी देंगे। इनका आपको ज़रूर सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में अपने आप को आपको मेंटली स्टेबल करना पड़ेगा और बहुत सारी ऐसी कंडीशंस से आपको जूझना भी पड़ेगा जहां पर आप काफ़ी ज़्यादा परेशान महसूस करेंगे अपने आप को, लेकिन ये सब आपको झेलना ही पड़ेगा। अब चंद्रमा एक बहुत ही केयरिंग प्लेनेट होने की वजह से और शुभ प्लेनेट होने की वजह से इस बात की संभावना बहुत अधिक है कि कैरियर को लेकर आपके ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो, बहुत सारी आपकी जिम्मेदारियाँ हों जिनको आपको पूरा करना हो और काफ़ी सारा ट्रेवल भी आपको करना पड़ सकता है। चंद्रमा आपके चार्ट में तीसरे भाव के स्वामी बनते हैं। तीसरे भाव के स्वामी होने की वजह से अब इस बात की संभावना बहुत अधिक है कि आप अपना पूरा पूरा एफर्ट लगाने के बावजूद भी कभी भी अपने कैरियर से संतुष्टि महसूस नहीं कर सकेंगे। हालांकि ये भी डिपेंड करता है कि ये महादशा आपको कौन सी एज में स्टार्ट होने वाली है, क्योंकि ये 10 वर्ष की महादशा होगी और 10 वर्ष के दौरान आपकी लाइफ में बहुत सारे ऐसे चेंजेस आ सके जो वास्तव में आप कैरियर में देखना चाहते हैं या अपनी लाइफ में जिन चेंजेस को आप देखना चाहते हैं। ऐसे कंडीशन में आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्टेबिलिटी की तरफ ही देखना चाहिए। अब तीसरे भाव के स्वामी चंद्रमा हैं तो आप अपने स्किल्स का बहुत बढ़िया तरीके से इस्तेमाल कर सकेंगे, आप अपने कम्युनिकेशन का या अन्य जो भी आपकी एबिलिटी है उनका इस्तेमाल कर सकेंगे। दूसरा, यहाँ पर इस बात की संभावना बहुत ज़्यादा है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस्ड होंगे अपने किसी भी काम पर और आप काफ़ी ज़्यादा चंचल प्रवृत्ति के हो सकते हैं। इस वजह से थोड़ा सा आपको कंसंट्रेशन में दिक्कतें ज़रूर आ सकती हैं काम करते हुए और कोई ना कोई परेशानी आपके जीवन में फिर भी बनी रह सकती है। लेकिन यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा एडजस्टमेंट करना पड़ सकता है और परिस्थितियों के अनुसार खुद को ढालना पड़ सकता है। चंद्रमा तीसरे भाव के स्वामी होने की वजह से अगर आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं जिसमें आपको कोई राइटिंग वगैरह करनी पड़ रही है, लिखना पड़ रहा है, बोलना पड़ रहा है, कम्युनिकेशन का इस्तेमाल करना पड़ रहा है, चाहे वो वर्बल कम्युनिकेशन है या कैसा भी कम्युनिकेशन है, तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगा। बट देखिए, चंद्रमा एक बहुत ही सॉफ्ट प्लैनेट होने की वजह से दूसरे ग्रह से बहुत जल्दी प्रभावित हो जाता है। अगर किसी भी एनर्जेटिक प्लैनेट का चंद्रमा पर प्रभाव है यहाँ पर, जैसे कि सूर्य हो, मंगल हो, तो ऐसे में आपको अपना काम ईजिली करने में मदद ज़रूर मिल सकेगी। लेकिन आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी कभी कभी अपने बॉस के साथ, अपने कलीग्स के साथ। और देखिए, चंद्रमा यहाँ है तो आप हमेशा अपने काम की एक्स्ट्रा जिम्मेदारियाँ भी आसानी से ले लेंगे और काफ़ी ज़्यादा मेहनती भी होंगे। लेकिन आपकी जो मेहनत है कभी कभी दूसरे उसका फ़ायदा उठाएंगे और आपको बहुत ज़्यादा ऐसी जिम्मेदारियां दे जा सकती हैं जो वास्तव में आपकी बनती ही नहीं है और आपसे बहुत ज़्यादा काम करवाया जा सकता है। और कभी-कभी आप बहुत ही ज़्यादा अपनी कंडीशंस के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करते हुए भी नज़र आ सकते हैं। तो ये थोड़ा सा आपके लिए तकलीफ़ उत्पन्न कर सकता है चंद्रमा की ये स्थिति।
इसके अलावा आपको आपके कैरियर की वजह से काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ सकता है। ये ट्रैवल बहुत लंबा भी हो सकता है या छोटी दूरी की यात्राएं भी हो सकती हैं। तो कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा अपने आप को फिजिकली और मेंटली स्टेबल नहीं देख सकेंगे इस दशा में, लेकिन सब कुछ आपको एडजस्ट करके चलना पड़ेगा। चंद्रमा के साथ अगर शनि का संबंध है या Rahu Ketu का संबंध है तो ये आपके कैरियर के लिए और भी चिंता आपकी बढ़ाने वाला होगा। तो इस प्रकार से आपको देखना। अब ये डिपेंड करता है कि चंद्रमा की महादशा आपको कौन से एज में आ रही है। जैसे मान लो कोई जातक ऐसा हो सकता है जिसको ये महादशा पंद्रह साल की आयु तक कभी भी अगर स्टार्ट हो रही हो, तो ऐसे में आपके जो फैमिली है, आपके जो माता पिता हैं, उनका रोल बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि शुरुआती एज में, छोटी आयु में आप कभी कभी उतने ज़्यादा सक्षम नहीं होते अपने कैरियर वगैरह में आगे बढ़ने के लिए। तो ऐसे में आपको मुख्य रूप से अपने स्टडीज़ पे, लर्निंग्स पे ही ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा और छोटी आयु में आपको ज़्यादा अच्छा माहौल चाहिए होगा अपने घर परिवार के साथ जुड़कर, और आपको ज़्यादा अच्छी कंडीशंस चाहिए होंगी अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं लाइफ में, कुछ क्रिएटिव करना चाहते हैं तो। ऐसे में अगर छोटे आयु में महादशा आती है तो आपके फोर्थ हाउस में या तो कोई ग्रह ना हो या फिर कोई भी ग्रह हो तो वो एक शुभ ग्रह होना चाहिए, जिससे चंद्रमा पर सकारात्मक प्रभाव पड़ सके और चंद्रमा आपको बहुत बेहतरीन रिजल्ट दे सके। इसके साथ साथ आपकी फैमिली ने आपको कैसा माहौल प्रोवाइड किया है, कैसी आपकी केयर करी है, आपके साथ फैमिली का बिहेव कैसा, ये सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यही के यही सारे जो प्रभाव हैं वो आपको अपनी पूरी पूरी लाइफ में देखने को मिलेंगे। जो आपको इस दस वर्ष की दशा के दौरान जो ग्रोथ होगी, आपकी मेंटली ग्रोथ होगी, आपकी फिजिकली जो भी ग्रोथ होगी, और एक मेंटल सेटिस्फेक्शन को लेकर भी कहीं ना कहीं आप देखेंगे अपने आप को, तो ये जो प्रभाव है हमेशा पूरी लाइफ में ही देखने को मिलेंगे। अब उसके बाद मान लीजिए किसी जातक को ये महादशा लगभग 25 की एज से लेकर 35 की एज तक अगर कभी भी स्टार्ट होती हो तो ये आपके कैरियर के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट समय होगा। इस समय अगर किसी भी क्रूर ग्रह का सपोर्ट है, जैसे कि सूर्य, मंगल जैसे ग्रह का, बृहस्पति जैसे ग्रह का भी अगर सपोर्ट है, तो आप अपने कैरियर को लेकर कुछ रिस्क भी ले सकते हैं। कभी कभी कुछ ऐसे डिसीजन भी ले सकते हैं जो थोड़ा सा आपके लिए रिस्की ज़रूर हो सकते हैं, लेकिन वो आपके फेवर में होंगे एंड में। इसी के साथ अगर मान लो ये महादशा किसी को बहुत लेट एज में आती है, 45 या 50 की एज में, तो ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने कैरियर से तो सेटिस्फेक्शन चाहता ही चाहता है, वो अपना मेंटल सेटिस्फेक्शन सबसे ज़्यादा डिमांड करेगा और अपने घर परिवार के साथ ज़्यादा वो रहना पसंद करेगा। ऐसे में आपको बहुत ज़्यादा दूर ट्रेवल करना, विदेश यात्रा करना भी पॉसिबल है इस दशा के दौरान। लेकिन कहीं ना कहीं अगर किसी क्रूर ग्रह से प्रभावित है चंद्रमा, तो आपको मेंटली बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ सकती हैं लेट एज में भी, और जो मानसिक रूप से खुशी या जो आप सेटिस्फेक्शन जो तलाश रहे हैं लेट एज में भी, वो शायद आपको उस हद तक ना मिले जिस हद तक आप वास्तव में चाहते हैं। तो ये कुछ प्रभाव और परिणाम रहेंगे चंद्रमा की महादशा के, जब भी चंद्रमा आपके टेंथ हाउस में स्थित होते हैं और आपको चंद्रमा की महादशा आ रही हो।